Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज जो हम चैप्टर करने जा रहे हैं ये time स्पीड डिस्टेंस के बिल्कुल बाद आपको पढ़ना है, क्योंकि ये time स्पीड डिस्टेंस से ही रिलेटेड चैप्टर है और इसका नाम है ट्रेन्स। आज हम इसका करने जा रहे हैं पार्ट वन, जिसमें हम डिस्कस करेंगे बेसिक कंसेप्ट और कुछ ईजी लेवल के क्वेश्चंस। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो आज का टॉपिक हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको एक सबसे बेसिक चीज़ बता देता हूँ जो इस चैप्टर में दिखने में इतनी इंपॉर्टेंट नहीं लगती पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, जो कि है हमारी कन्वर्जन्स। वन किलोमीटर होता है वन थाउजेंड मीटर के बराबर, वन और होता है थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स के बराबर, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ हमने देखनी है कि मीटर पर सेकंड को अगर आपको किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है तो आप फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करोगे। ये चीज़ आपने रटनी नहीं है। ये चीज़ कैसे आई मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए, मीटर पर सेकंड को आपको किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो एक मीटर में कितने किलोमीटर होंगे? अगर यहाँ पर एक किलोमीटर में थाउजेंड मीटर है तो एक मीटर में वन बाई थाउजेंड किलोमीटर होंगे, ठीक है। तो एक मीटर को जब आप किलोमीटर में कन्वर्ट करोगे आएगा वन बाई थाउजेंड किलोमीटर, ठीक है। सिमिलरली अगर एक घंटे में छत्तीस सौ सेकेंड है तो एक सेकंड में one by thirty six hundred और होंगे, तो सेकंड को लिख लेंगे हम one by thirty six hundred से। अब मैंने आपको फ्रैक्शंस बताई थी, ऐसी फ्रैक्शन कैसे सॉल्व होगी। ये चीज़ जो है ये चले जाएगी सबसे ऊपर, तो हमारे पास आ जाएगा मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करोगे तो आ जाएगा eighteen by five kilometre per hour, ठीक है। तो वन मीटर पर सेकंड आ गया आपके पास eighteen by five kilometre per hour. यहाँ पर देख लीजिए, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करने के लिए हमने वन मीटर पर सेकंड हमारी वैल्यू आ जाती है eighteen by five kilometre per hour, ठीक है। वही चीज़, सेम चीज़ आप इस पे अप्लाई करोगे तो आपके पास आ जाएगा one kilometre per hour is equals to, अब देखिए एक किलोमीटर में कितने मीटर्स होते हैं, हज़ार मीटर होते हैं। अब और में और को जब हम सेकंड में कन्वर्ट करेंगे छत्तीस सौ सेकंड आ जाएंगे, तो ठीक है। जब इसको हम सॉल्व करेंगे हमारे पास वही चीज़ आएगी फाइव बाई एटीन, तो one kilometre per hour equals to five by eighteen metre per second. आपको एक फाइव नंबर याद रखना है, एक एटीन नंबर याद रखना है, फिर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपने काम करना है। कैसे ये भी बता देता हूँ। किलोमीटर पर आवर को चेंज करना है आपने, है ना, किलोमीटर पर आवर को फॉर एग्जांपल आपको दिया है दस किलोमीटर पर आवर स्पीड है, इसको बताओ कि मीटर पर सेकंड में कितना होगी। किलोमीटर को आप लिख दोगे हज़ार और को आप लिख दोगे छत्तीस सौ। आपको पता है आपके पास दो नंबर थे, एक था पाँच, एक था अठारह, ठीक है। तो हज़ार के टेब, पाँच के टेबल में हज़ार आता है तो ऊपर हम पाँच लिखेंगे, एटीन के टेबल में थर्टी सिक्स हंड्रेड आता है, नीचे हम एटीन लिखेंगे, तो हमारा ten into five by eighteen metre per second हो जाएगा हमारा टेन किलोमीटर पर आवर। ऐसे करनी है आपने कन्वर्जन, ठीक है। नेक्स्ट कंसेप्ट आ गया हमारा रिलेटिव स्पीड का। रिलेटिव स्पीड कब हो निकालते हैं हम? जब दो ऑब्जेक्ट्स चल रहे हों किसी स्पीड से, ठीक है। अगर एक सब्जेक्ट, अ, किसी स्पीड से चल रहा है, दूसरा सब्जेक्ट, अ, रुका हुआ है, ठीक है, स्टैंडिंग है, तो रिलेटिव स्पीड का कंसेप्ट नहीं लगता। जब दोनों सब, स-, ऑब्जेक्ट्स किसी स्पीड से चल रहे हैं तो रिलेटिव स्पीड का कंसेप्ट लगता है, ठीक है। तो रिलेटिव स्पीड का क्या कंसेप्ट है कि अगर दोनों ऑब्जेक्ट सेम डायरेक्शन में चल रहे होंगे तो सब्ट्रैक्शन होगी। इसे आप ऐसे याद रखिए, एस से सेम, एस से सब्ट्रैक्शन, ठीक है। अब मैं आपको एक्सप्लेन भी कर देता हूँ कैसे। अब फॉर एग्जांपल आप एक कार में बैठे हुए हैं और आप जा रहे हैं 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। एक कार पीछे से आती है आपको और बड़ी स्पीड में ओवरटेक कर लेती है। आप, आपने कभी नोटिस किया होगा जब कोई आप 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में जा रहे हो और कोई कार आपको आके ओवरटेक कर लेती है, आप एक अंदाज़ा लगाते हो कि ये कार पक्का 120 या 110 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे चल रही होगी। कैसे? कि आपने, आप खुद तो 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में चल रहे हो, तो उसने आपको ओवरटेक किया तो ऑब्वियस सी बात है उसकी स्पीड आपकी गाड़ी की स्पीड से ज़्यादा होगी। तो आप एक अंदाज़ा लगा लेते हो कि आपकी गाड़ी से उसकी स्पीड होगी 40 किलोमीटर पर आवर की ज़्यादा, ठीक है। अगर जकदम क्रॉस कर लेती है तो आप ज़्यादा स्पीड का अंदाज़ा लगाते हो। अगर जैसे धीरे धीरे क्रॉस करती है, ठीक है, जैसे आप चल रहे हो, एक गाड़ी आपके, अ, पैरेलल आई, थोड़ी time लगा के उसने आपको क्रॉस किया, तो आप कहते हो कि इसकी 90 या 100 किलोमीटर पर आवर होगी, ये ज़्यादा स्पीड में नहीं चल रहा, मेरे से बस 10 या 20 किलोमीटर स्पीड ही ऊपर चल रहा है। तो आपने ये चीज़ कैसे निकाली? आपने देखा कि आपकी गाड़ी जिस स्पीड से चल रही है उससे दूसरी गाड़ी ऊपर ही चल रही है, तो आपने अपनी गाड़ी में जो गैप होगा, जिस जितना आपको लगा कि कितनी तेज़ चल रही है, वो ऐड किया तो उसकी स्पीड आ गई। तो हम कह सकते हैं कि जब दोनों गाड़ियाँ सेम डायरेक्शन में जा रही थी तो हमने उस गाड़ी की स्पीड से अपनी गाड़ी की स्पीड माइनस कर ली, तो हमारे पास गैप आ गया स्पीड का। इसी गैप को कहते हैं हम रिलेटिव स्पीड, ठीक है। तो same direction, S for same, S for subtraction. चलते हैं ऑपोजिट डायरेक्शन पे। अब ऑपोजिट, अगर सेम डायरेक्शन में सब्ट्रैक्शन हो रही है तो ऑपोजिट डायरेक्शन में एडिशन होगी। आप सिर्फ सेम डायरेक्शन वाला कंसेप्ट याद रखो, ऑपोजिट डायरेक्शन का आपको अपने आप याद हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ऑपोजिट डायरेक्शन का सिर्फ ये मतलब नहीं है कि आप इस तरफ जा रहे हो और दूसरी गाड़ी इस तरफ जा रही है तो ये भाई आमने सामने एक दूसरे को देख नहीं रही, दूर दूर जा रही है एक दूसरे से, वो हो गया ऑपोजिट डायरेक्शन। ऑपोजिट डायरेक्शन का मतलब time स्पीड डिस्टेंस और ट्रेन चैप्टर में ये भी है कि आप एक दूसरे की तरफ भी आ रहे हो, तो एक दूसरे से दूर जा रहे हो तब भी ऑपोजिट डायरेक्शन, एक दूसरे की तरफ आ रहे हो तब भी ऑपोजिट डायरेक्शन। सेम डायरेक्शन ये हो गई, ऑपोजिट डायरेक्शंस ये हो गई, ठीक है। अब आ जाते हैं फॉर्मूला पे। तो हमने पढ़ा था time स्पीड डिस्टेंस चैप्टर में कि डिस्टेंस होती है स्पीड इनटू time. अगर हम इसका time पे फोकस करेंगे तो time आ जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड। वही चीज़ मैंने यहाँ लिखी हुई है time speed and distance chapter से निकाल के। अब इसमें डिस्टेंस क्या होता है? इसमें डिस्टेंस होता है लेंथ ऑफ ट्रेन। और स्पीड क्या होगी? स्पीड होगी रिलेटिव स्पीड। रिलेटिव स्पीड मैंने आपको एक्सप्लेन किया सिर्फ उसी केस में जब दो ऑब्जेक्ट्स विद डिफरेंट स्पीड एक सेम डायरेक्शन में चल रहे होंगे या ऑपोजिट डायरेक्शन में, वो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। अगर एक ही ऑब्जेक्ट चल रहा है दूसरा स्टेशनरी है तो रिलेटिव स्पीड का मतलब होगा नॉर्मल स्पीड, उसी ऑब्जेक्ट की स्पीड जो चल रहा है। तो अब इस चीज़ को मैं थोड़ा डीप में एक्सप्लेन कर देता हूँ। जब एक ट्रेन क्रॉस कर रही है, ट्रेन क्रॉस कर रही है पोल को, लैंडमार्क को किसी, जिसे वो छोटे से माइलस्टोन नहीं लगे होते हैं, ठीक है, उसको हम कहते हैं लैंडमार्क। लैंडमार्क यानी जो एक जगह फिक्स है जिसके हिसाब से हम अपनी लोकेशन को बता सकते हैं, ठीक है। एक मैन को जो खड़ा होगा, अभी स्टैंडिंग की बात चल रही है, और ट्री को आप देख सकते हैं कि पोल, लैंडमार्क, मैन और ट्री चारों स्टेशनरी ऑब्जेक्ट हैं, ठीक है। स्टेशनरी ऑब्जेक्ट यानी एक ही जगह पे रुके हुए हैं, इनकी कोई अपनी स्पीड नहीं है। तो time क्या हो जाएगा? Length of train divided by speed of train. मैंने एक्सप्लेन किया था डिस्टेंस की जगह लेंथ आएगा इस बार। और स्पीड ऑफ ट्रेन क्यों आई इसमें, रिलेटिव स्पीड क्यों नहीं आई? क्योंकि जो दूसरा ऑब्जेक्ट था वो स्टेशनरी था। नेक्स्ट पार्ट कि जब ट्रेन चल रही होगी और वो किसी मूविंग मैन, यानी कि इस बार मैन किसी स्पीड में चल रहा है, तो time क्या आ जाएगा? Length of train divided by relative speed. अगर सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो S for same, S for subtraction. अगर डिफरेंट डायरेक्शन में यानी ऑपोजिट में जा रहे हैं तो एडिशन। अब एक एग्जांपल देखिए, आपके सारे जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि ट्रेन की लेंथ है 720 मीटर, तो लेंथ ऑफ ट्रेन आ गई हमारे पास 720 मीटर, स्पीड है उसकी 90 मीटर पर सेकंड, तो स्पीड भी मीटर में ही दी हुई, मीटर पर सेकंड में ही दी है, तो हमें कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। वो एक बंदे को क्रॉस करती है, हमें बताना है कितने सेकंड में क्रॉस करेगी अगर पहला पार्ट जो कह रहा है कि बंदा खड़ा हुआ है। तो मैंने आपको बताया जब कोई जो दूसरी चीज़ है वो चल नहीं रही होती तो ट्रेन की स्पीड ही हमारी रिलेटिव स्पीड मानी जाती है। तो क्या आ जाएगा, time क्या आ जाएगा, 720 डिवाइडेड बाय 90, यानी कि 8 सेकंड में वो बंदे को क्रॉस कर लेगी। तो पहले पार्ट का हमारा आंसर आ गया 8 सेकंड। अब हमारा दूसरा पार्ट कह रहा है कि man is moving towards the train at 30 metre per second, तो स्पीड ऑफ मैन है 30 मीटर पर सेकेंड। अगर वो ट्रेन इस तरफ से आ रही है सपोज कर लीजिए, और बंदा उसी की तरफ चल रहा है, तो ये ऑपोजिट डायरेक्शन होगी। ऑपोजिट डायरेक्शन में स्पीड जो है ऐड हो जाएंगी, यानी ये 120 बन गया, 120 मीटर पर सेकेंड आ गई हमारी रिलेटिव स्पीड। डिस्टेंस है हमारे पास 720, स्पीड आ गई हमारे पास, तो time आ जाएगा 720 डिवाइडेड बाय 120, यानी कि 6 सेकेंड, ठीक है। हमारा तीसरा पार्ट, पार्ट कह रहा है कि man is moving in same direction as of train in 30 metre per second. अब सेम डायरेक्शन है यानी subtraction, S for same, S for subtraction, ठीक है। तो सब्ट्रैक्ट करेंगे इसको, हमारी रिलेटिव स्पीड आ गई 60 मीटर पर सेकेंड, डिस्टेंस है ये, स्पीड है ये, तो time आ गया Seven twenty divided by sixty which is equals to twelve second, ठीक है। तो ये आगे हमारे तीनों पार्ट्स के आंसर, ठीक है। देखा क्या क्या चेंज आ गई। जब मैन रुका हुआ था तब स्पीड में क्या चेंज थी, जब ट्रेन की तरफ चल रहा था तब, अ, स्पीड में क्या चेंज थी, जब ट्रेन के ऑपोजिट चल रहा था तब स्पीड में क्या चेंज थी, और उसके हिसाब से हमारे आंसर्स में भी डिफरेंस आया। चलते हैं हमारे नेक्स्ट कंसेप्ट पे। तो अभी तक हमने बात की जहां हमारे पास सिर्फ एक ही लेंथ थी, यानी सिर्फ एक ट्रेन की लेंथ थी, दूसरा जो था वो पोल था या लैंडमार्क था, माइलस्टोन था या ट्री था या मैन था, जिसकी लेंथ ट्रेन की लेंथ के हिसाब से कंसिडरेबली ज़ीरो होती है। अब वो वाला पार्ट जहाँ पर हमारे पास दो लेंथ्स होगी, यानी हमारे पास दो ट्रेन्स हो सकती हैं, ब्रिज हो सकता है, प्लेटफॉर्म हो सकता है, टनल हो सकती है, तो इनकी लेंथ ट्रेन की लेंथ में हमेशा ऐड होगी। तो लिखा ना मैंने addition of length of train and other object, यानी कि ब्रिज, ट्रेन, दूसरी ट्रेन या फिर प्लेटफॉर्म या टनल, इनकी लेंथ जो होगी हमेशा ऐड होगी।
अब देखिए ब्रिज भी मूव नहीं करता, प्लेटफॉर्म भी मूव नहीं करता, टनल भी मूव नहीं करती। ट्रेन मूव कर सकती है पर इस केस में हम सिर्फ स्टैंडिंग की बात कर रहे हैं, यानी वो भी स्टेशनरी है। तो इसमें मैंने आपको बताया जब भी एक सब्जेक्ट की स्पीड है दूसरा स्टेशनरी है, तो स्पीड ऑफ ट्रेन जो मूव कर रही है सिर्फ उसी की ही स्पीड को हम रिलेटिव स्पीड मानेंगे। वहीं दूसरा केस जहाँ पर एक ट्रेन मूव कर रही है वहाँ पे हम रिलेटिव स्पीड लेंगे। तो, अ, हमारा जो न्यूमिनेटर है वो सेम ही रहेगा, addition of length of train and other object, denominator में रिलेटिव स्पीड आ जाएगा, सिर्फ दूसरे केस में जहाँ पर दूसरी ट्रेन मूव कर रही है, ठीक है।
अब इन्हीं के बेस पर हम करेंगे एक एग्जाम्पल जिससे आपके सारे जो कंसेप्ट होगा वो क्लियर हो जाएगा। तो क्वेश्चन रहा ये, क्वेश्चन सेम वही है, 720 मीटर की, अ, लेंथ है ट्रेन की, 90 मीटर पर सेकंड की स्पीड है। ये पहली ट्रेन की बात की थी। अब इसमें एक दूसरी ट्रेन इंट्रोड्यूस हुई है जिसकी लेंथ है 280 मीटर की, और उन्होंने पूछा है कि कितने सेकंड में उसको पहली ट्रेन क्रॉस करेगी अगर दूसरी ट्रेन जो है रुकी हुई होगी। तो मैंने आपको बताया कि चलो पहली ट्रेन का पे काम करते हैं। पहली ट्रेन की लेंथ है 720 मीटर और दूसरी ट्रेन की लेंथ है, अ, 280 मीटर। तो मैंने आपको बताया कि जब भी दो ट्रेन्स की लेंथ आ जाती है हम क्या करेंगे, इनकी एक रिलेटिव लेंथ, अ, निकाल लेंगे, ठीक है। रिलेटिव लेंथ इनकी क्या होगी, इन दोनों का एडिशन, तो 1000 मीटर आ गई हमारी रिलेटिव लेंथ। अब दूसरी ट्रेन रुकी हुई है, यानी हमारी रिलेटिव स्पीड जो होगी वो पहली ही ट्रेन की स्पीड होगी। तो स्पीड है 90 मीटर पर सेकंड। जब हम 1000 को 90 मीटर से, अ, डिवाइड कर देंगे हमारे पास आ जाएगा हंड्रेड बाय नाइन होगा time जिसमें पहली ट्रेन जो है वो दूसरी ट्रेन जो कि रुकी हुई है उसको क्रॉस करती है। अब एक एक्स्ट्रा चीज़ बता देता हूँ, वैसे ज़रूरत नहीं है आपको पर फिर भी बता देता हूँ, हंड्रेड बाय नाइन को हमें मिक्स्ड फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करना है। 9 आएगा डिनोमिनेटर में, इस तरफ होता था क्वोशेंट, तो क्वोशेंट क्या होगा, नाइन इलेवन ज़ा नाइन्टी नाइन होते हैं और जो रिमाइंडर होगा वो हम टॉप पे लिखते हैं, तो इलेवन वन बाय नाइन सेकेंड आ गया हमारा time, ठीक है। चलते हैं सेकेंड पार्ट पर।
हमारा सेकंड पार्ट कह रहा है कि ट्रेन जो है वो मूव कर रही है टूवर्ड्स, यानी कि opposite direction. First train at 110 metre per second. Opposite direction में क्या होगी स्पीड? ऑपोजिट डायरेक्शन में स्पीड होगी ऐड। हमारे पास नेट लेंथ थी 1000 मीटर, नेट स्पीड या फिर रिलेटिव स्पीड आएगी एडिशन करके 90 plus 110 which is equals to 200 metre. तो time क्या आ गया? 1000 divided by 200 which is equals to 5 second. ये आ गया हमारा सेकंड पार्ट। थर्ड पार्ट पर चलते हैं। सेकंड ट्रेन भी मूव कर रही है सेम डायरेक्शन में, यानी इस बार स्पीड होगी माइनस, और सेकंड ट्रेन की स्पीड है 40 मीटर पर सेकंड। तो नेट स्पीड क्या आ गई? 90 minus forty which is equals to 50 metre per second. Distance था यानी लेंथ थी 1000 मीटर की, डिवाइड करो 1000 divide by 50 which is equals to 20 second. तो हमारे फाइनल सॉल्यूशंस क्या आ गए? जब ट्रेन रुकी हुई थी तो 100 बाय 9 सेकेंड लगे, जब ट्रेन ऑपोजिट डायरेक्शन यानी कि पहली ट्रेन दूसरी ट्रेन की तरफ चल रही थी तो 5 सेकंड लगे, और जब ट्रेन सेम डायरेक्शन में चल रही थी तो बीस सेकंड लगे। ठीक है, अब हमारे कंसेप्ट हो चुके हैं सारे कंप्लीट। अब हम आते हैं हमारे क्वेश्चन वाली सीरीज पर। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। 700 मीटर लॉन्ग है ट्रेन की लेंथ, 72 किलोमीटर पर आवर है उसकी स्पीड, एक मिनट में एक टनल को क्रॉस कर रही है, यानी हमारे पास दो लेंथ्स हैं। दो लेंथ किसकी है? एक है ट्रेन की, दूसरी है टनल की। तो 700 प्लस टनल की लेंथ आ गई हमारे पास डिस्टेंस, और डिस्टेंस क्या होता है? Speed into time. Time है हमारे पास वन मिनट यानी कि 60 सेकेंड, और स्पीड है हमारे पास 72 किलोमीटर पर आवर यानी 72 into five by eighteen metre per second. ठीक है, तो इस वाली साइड का रिजल्ट आया 1200, इस साइड है 700 प्लस टी, ये माइनस होगा, टी की वैल्यू आ जाएगी 500, तो टनल की लेंथ आ गई 500 मीटर, ऑप्शन डी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगेन पाँच सेकंड का time दिया जा रहा है, इसे ट्राई कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। 280 मीटर लॉन्ग ट्रेन है, स्पीड है उसकी 60 kilometre per hour, time taken by train to cross a platform 220 metre. हमारे पास दो लेंथ्स हैं, ठीक है, दो लेंथ्स हैं, तो टोटल लेंथ क्या आ जाएगी हमारे पास, एक 220 एक 280, यानी कि 500 मीटर आ गई हमारे पास टोटल लेंथ। स्पीड क्या है? स्पीड यहाँ पर सिर्फ ट्रेन की होगी, प्लेटफॉर्म की नहीं होगी। स्पीड है हमारे पास 60 किलोमीटर पर आवर, यानी कि 60 इंटू फाइव डिवाइडेड बाई एटीन, क्योंकि length divided by speed is equals to time.
ठीक है, तो time क्या आ गया हमारे पास, fifty, five hundred divided by six three ज़ा एटीन, सिक्स टेन ज़ा फिफ्टी डिवाइडेड बाय तीन, तो ये तीन ऊपर चला जाएगा और मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिफ्टी टेन ज़ा टेन, थ्री ज़ा थर्टी सेकेंड, हमारा सी ऑप्शन। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पाँच सेकंड का time दिया जा रहा है अगेन आपको, जल्दी से इसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है। एक ट्रेन है, एक स्पीड पर चल रही है और एक पोल को पंद्रह सेकंड में क्रॉस करती है। वही ट्रेन एक सौ मीटर के प्लेटफॉर्म को तीस सेकंड पे क्रॉस करती है। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन जिसमें एक सिंगल ट्रेन है और वो अलग-अलग चीज़ों को अलग-अलग time पे क्रॉस कर रही है, उसके लिए हम दो मेथड लगाते हैं। एक है बेसिक मेथड जो अभी तक मैं आपको कराता आ रहा हूँ फॉर्मूला बेस्ड, दूसरा है गैप मेथड। ठीक है, इसे मैं एक ट्रिक मानता हूँ। ठीक है, इससे क्वेश्चन थोड़ी जल्दी हो जाते हैं, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, थोड़ी जल्दी हो जाते हैं, पर इस ट्रिक के लिए आपको दिमाग काफ़ी खोल के रखना पड़ता है। ठीक है, हो सकता है बहुत सारे बच्चों को ये ट्रिक समझ ना भी आए, आप बेसिक मेथड से भी क्वेश्चन को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम करेंगे बेसिक मेथड। उन्होंने कहा है कि ट्रेन की एक लेंथ होगी ट्रेन की, ठीक है, वो एक पोल को क्रॉस कर रही है पंद्रह सेकंड में। Length is equals to speed of train into time. Second case में length of train plus hundred metre का platform is equals to speed of train into time, क्योंकि प्लेटफॉर्म की तो कोई स्पीड होती नहीं है, तो ट्रेन की स्पीड ही रिलेटिव स्पीड होगी। अब speed of train, speed of train common है, तो इसको हम इसका डिनोमिनेटर बना देंगे, इसको हम इसका डिनोमिनेटर बना देंगे और इक्वेशंस को इक्वेट कर देंगे स्पीड ऑफ ट्रेन के बेसिस पर। हमारे पास एल बाई फिफ्टीन आ गई पहली इक्वेशन, इक्वेशन को इक्वेट किया L plus hundred divided by thirty आ गई सेकंड इक्वेशन, टू से कटा, two L equals to L plus hundred. जब ये एल इधर जाएगा बन जाएगा एल, क्योंकि माइनस होगा, तो एल की वैल्यू आ गई हंड्रेड, और एल क्या हमने एज्यूम किया था, ट्रेन की लेंथ, तो हंड्रेड मीटर आ गई ट्रेन की लेंथ। अब आपको बताता हूँ मैं दूसरा मेथड जो कि है गैप मेथड। ये मेथड हम कहाँ लगाएंगे, जब जब जहाँ पर सिंगल ट्रेन होगी। सिंगल ट्रेन वाले में क्यों लगाएंगे, क्योंकि जब दूसरी ट्रेन आ जाएगी, जब दूसरी ट्रेन इंट्रोड्यूस होगी, वहाँ पे दो लेंथ्स तो इंट्रोड्यूस होंगी होंगी, पर चलो दो लेंथ्स हमारे लिए इतनी प्रॉब्लम नहीं है जितनी हमारे लिए दो स्पीड प्रॉब्लम है। ठीक है, दो स्पीड प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी और ये जो गैप वाला मेथड है लग उसमें भी जाएगा पर कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, और हमें मैथ्स कॉम्प्लिकेटेड नहीं करनी है क्योंकि हमें जल्दी से जल्दी हमारा आंसर चाहिए होता है। तो चलिए गैप वाला मेथड आपको सिखा देता हूँ कैसे लगेगा। क्वेश्चन कह रहा है कि एक ट्रेन है, उसने पोल को पंद्रह सेकंड में क्रॉस किया और सौ मीटर के एक प्लेटफॉर्म को तीस सेकंड में क्रॉस किया। अब देखिए पंद्रह सेकंड में जो उसने पोल को क्रॉस किया, बेसिकली वो लेंथ ऑफ ट्रेन ही बताएगा, जो डिस्टेंस उसने पंद्रह सेकंड में क्रॉस किया, वो लेंथ ऑफ ट्रेन ही थी। और दूसरे केस में length of train plus hundred metre का प्लेटफॉर्म था। तो आप देख सकते हैं हम अगर सिर्फ गैप पे काम करें, इन time का जो हमारे पास गैप है वो है पंद्रह सेकंड का, ठीक है। पंद्रह सेकंड का गैप जो है और डिस्टेंस का जो हमारे पास गैप है वो क्या है, एल टी में से एल टी माइनस हो जाएगा, हमारे पास आएगा सौ मीटर। तो यानी उसने पंद्रह सेकंड लगाए सौ मीटर को कवर करने में। ये कैसे आया, time का गैप डिस्टेंस का गैप हमने निकाल लिया कि पंद्रह सेकंड लगाया उसने सौ मीटर को कवर करने में। तो उसकी स्पीड क्या आ गई, उसकी स्पीड आई सौ अपॉन पंद्रह, बीस बाय तीन मीटर पर सेकंड। अब उसकी लेंथ बतानी है, उसने पोल को कितने time में क्रॉस किया था, पंद्रह सेकंड में। स्पीड कितनी है, बीस बाय तीन, तो पाँच, तो लेंथ क्या होती है, स्पीड इंटू time, तो लेंथ आ गई हंड्रेड मीटर। एक ऐसे तरीके से आप कर सकते हो। दूसरी चीज़ आप ये भी देख सकते हो कि पंद्रह सेकंड में उसने सौ मीटर को क्रॉस किया, यही ना, इसी से स्पीड आई थी ना सौ बाय पंद्रह, पंद्रह सेकंड में उसने सौ मीटर को क्रॉस किया, तीस सेकंड में उसने सौ प्लस इसको क्रॉस किया, तीस सेकंड यानी पंद्रह सेकंड का डबल, तो डिस्टेंस भी डबल हो जाएगा दो सौ मीटर। दो सौ मीटर में से सौ मीटर है प्लेटफॉर्म का, तो सौ मीटर होगा ट्रेन का, ठीक है। कोई भी तरीका, एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए दस मेथड्स हैं, ठीक है। जितने मेथड कहोगे उतने मेथड बता दूंगा, पर जितने ज़्यादा मेथड आप देखोगे उतना ही आपका ना कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो किसी एक मेथड को पकड़ लो और उसी मेथड के साथ अपनी मैथ्स को सॉल्व करना शुरू करो। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पाँच सेकंड दे रहा हूँ, इसे ट्राई कीजिए और देखिए आपसे ये सॉल्व होता है या नहीं। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। क्वेश्चन कह रहा है कि 100 मीटर की ट्रेन है, उसने एक माइलस्टोन को 10 सेकंड में क्रॉस कर लिया। तो क्वेश्चन देख के ही पता चल जाता है आपको कि स्पीड आ गई उसकी 10 मीटर पर सेकंड की। नेक्स्ट चीज़ उसने कही कि एक ट्रेन है जो सेम लेंथ की है, वो अपोजिट डायरेक्शन से इसकी तरफ आ रही है, यानी कि 100 प्लस 100 200 मीटर आ गया हमारे पास टोटल डिस्टेंस। और दिया गया है कि वो दोनों एक दूसरे को क्रॉस करेंगी 8 सेकंड में, यानी कि distance upon time is equals to speed. और इस केस में स्पीड क्या होगी, स्पीड ऑफ ट्रेन वन और अपोजिट डायरेक्शन से आ रही है यानी plus speed of train two. Speed of train one हमने टेन मीटर पर सेकंड निकाली है, plus speed of train two. Eight twenty five ज़ा, तो twenty five equals to ten plus T two, तो टी टू की वैल्यू आ गई फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड। अब मीटर है ऊपर, मीटर को जब हम लिखेंगे किलोमीटर में वन बाय थाउजेंड आएगा, यानी कि जो फाइव वाली टर्म होगी वो नीचे आएगी। तो fifteen into eighteen divided by five, three, यानी कि फिफ्टी फोर किलोमीटर पर और आ गई सेकंड ट्रेन की स्पीड। ऑप्शन सी आ गया हमारा वैलिड आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगेन पाँच सेकंड का time दिया जा रहा है, क्वेश्चन को ट्राई कीजिए।
तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। क्वेश्चन कह रहा है दो ट्रेन है, ट्रैवल कर रही हैं सेम डायरेक्शन में 40 और 22 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में, तो यानी हमारी रिलेटिव स्पीड आ गई, रिलेटिव स्पीड आ गई हमारी 18 किलोमीटर पर आवर। क्यों? क्योंकि सेम डायरेक्शन में जा रही थी, एस से सेम, एस से सब्ट्रैक्शन। इसको कन्वर्ट करेंगे हम मीटर पर सेकंड में, तो हमारे पास 5 मीटर पर सेकंड आ गई रिलेटिव स्पीड। अब एक दूसरे को वो कर रहे हैं एक मिनट में टोटली क्रॉस, यानी कि 60 सेकंड में, तो 300 आ गई हमारे पास डिस्टेंस, क्योंकि speed into time is equals to distance. अब ये 300 क्या होगा? Length of train 1 plus length of train 2, 300 होगा। अगर फर्स्ट ट्रेन की लेंथ है हमारे पास 125 मीटर, तो सेकंड ट्रेन की क्या होगी? 175 मीटर, जो कि आपके ऑप्शन सी में है। तो हमारा आंसर आ गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगेन 5 सेकंड का time दिया जा रहा है, जल्दी से इसे सॉल्व कीजिए। तो देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। दो ट्रेन्स हैं, एक की लेंथ ये है, दूसरी की लेंथ ये है, सेम डायरेक्शन में जा रही हैं। The faster train takes 40 second to pass the other completely, ठीक है। तो सेम डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में उनको 40 सेकंड लग रहे हैं एक दूसरे को क्रॉस करने में। नेक्स्ट लाइन कह रही है ऑपोजिट डायरेक्शन में वो एक दूसरे को पास करेंगे 4 सेकंड में, तो ऑपोजिट डायरेक्शन में उनको लग रहे हैं 4 सेकंड, ठीक है। डिस्टेंस हमें पता है क्या होगा, दोनों ट्रेन्स की लेंथ, यानी कि 240 मीटर, ठीक है। सेम डायरेक्शन का मतलब है speed 1 minus speed 2, opposite direction का मतलब है स्पीड 1 प्लस स्पीड 2। ये time है, ये स्पीड नहीं है, ये time है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम पहले time लिख लेंगे, सेम ऑपोजिट। सेम में लग रहा है 40, ऑपोजिट में लग रहा है 4, यानी कि टेन इज टू वन की रेशियो है। वैसे ही स्पीड देखेंगे वन इज टू टेन की रेशियो बन जाएगी। अब S one minus S two है हमारे पास 1, S one plus S two है हमारे पास 10, ये कट जाएगा, टू टाइम्स एस वन आ जाएगा हमारे पास 11, यानी कि एस वन की वैल्यू आ गई इलेवन बाई टू, ठीक है। अभी हम इसे पॉइंट्स में कन्वर्ट नहीं करेंगे क्योंकि इन्होंने एंड में रेशियो कही हुई है, स्पीड की रेशियो कही हुई है, ठीक है। अब एस टू पे काम करते हैं, तो यहाँ पर हम माइनस लगा देंगे, ये भी माइनस बन जाएगा और ये भी माइनस बन जाएगा, ये कट गया, minus two time S two is equals to nine, minus का नाइन, ठीक है। इससे ये गया तो एस टू आ गया हमारे पास nine by two, S one था इलेवन बाई टू, एस टू था नाइन बाई टू। अगर हम रेशियो बनाएंगे नीचे के टू जो होंगे हम कैंसिल हो जाएंगे, तो इलेवन इज टू नाइन आ गया हमारा फाइनल आंसर, जो कि है क्लियरली ऑप्शन ए, ठीक है। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। वैसे एक चीज़ आपने नोटिस की कि हमें इस 240 की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, हमने सिर्फ time लिया, उसको स्पीड की रेशियो में कन्वर्ट किया, रिलेटिव स्पीड का फॉर्मूला लगाया और प्लस माइनस करके हमने अपनी स्पीड की रेशियोज निकाल ली। तभी मैंने रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर जब आपको शुरू करवाया था, बार बार कहा था, तो रेशियोज और परसेंटेज में जब भी हमारा क्वेश्चन हो हमें एग्जैक्ट वैल्यू यानी कि इस एग्जैक्ट वैल्यू पर काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आ, ये क्वेश्चन एक्चुअली आपका है पार्ट थ्री का। मैं ये क्वेश्चन आपको पार्ट थ्री में कराऊंगा, ऐसे टाइप के और भी क्वेश्चन है आपको पार्ट थ्री में कराऊंगा। ये मैंने गलती से पार्ट वन में ही इंट्रोड्यूस कर दिया, तो फिलहाल इस क्वेश्चन को आपको करने की ज़रूरत नहीं है। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पाँच सेकंड दे रहा हूँ, इसे जल्दी से सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। सिंगल ट्रेन है, उसने क्या किया, दो पर्सन जो कि सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं, पहला पर्सन चल रहा है टू किलोमीटर पर आवर की स्पीड में, दूसरा पर्सन चल रहा है फोर किलोमीटर पर आवर की स्पीड में। इसको क्रॉस करने के लिए लिया उसने नाइन सेकंड, इसको क्रॉस करने के लिए लिया उसने टेन सेकंड। ठीक है, हमें ट्रेन की लेंथ बतानी है। तो सबसे पहली चीज़ हम देखेंगे कि हमें इसमें कोई एक कॉमन एलिमेंट मिल सकता है। कॉमन एलिमेंट है इसमें लेंथ ऑफ ट्रेन, ठीक है, जो हमें निकालना है। ठीक है, लेंथ क्या होता है, लेंथ होती है distance, distance is equals to speed into time. Case one में हमारे पास स्पीड है, speed of train and same direction में, ठीक है, speed of train minus speed of man into nine second. Case two में है हमारे पास speed of train minus speed of man two into ten second. ठीक है, अब इनमें वैल्यूज पुट करना शुरू करते हैं और सीधा इक्वेट कर देते हैं। तो इक्वेशन में वैल्यू पुट करने के बाद हमारी कुछ ऐसे ही इक्वेशन दिखेगी आपको। ये फाइव बाई एटीन क्या किया मैंने, किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट किया है। ठीक है, नेक्स्ट चीज़ हम क्या करेंगे कि इस इक्वेशन को एक्सपेंड करेंगे। तो एक्सपेंड कैसे होगी, nine S T minus five two ज़ा टेन और nine into ten divided by eighteen is equals to ten S T minus five four ज़ा twenty, twenty into ten divided by eighteen. ये इस तरफ जाएगा, ये इस तरफ जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, twenty into ten divided by eighteen minus nine into ten divided by eighteen is equals to S T. ठीक है, नेक्स्ट चीज़ क्या की हमने, ten divided by eighteen, ten divided by eighteen common ले लिया। तो कॉमन लेने के बाद हमारी इक्वेशन कुछ ऐसे आई, ten divided by eighteen into eleven is equals to speed of train. ये थी स्पीड ऑफ ट्रेन। अब कोई भी एक केस अगर हम पकड़ लें, तो मैंने पकड़ा केस वन, उसमें क्या था, speed of train minus speed of man one into nine equals to length of train.
जब हमने वैल्यूज पुट की तो ऐसे आ गया। अब देखिए टेन बाई एटीन यहाँ है, फाइव टू ज़ा टेन बनेगा और एटीन आएगा, टेन बाई एटीन यहाँ आ जाएगा। जब हम टेन बाई एटीन को कॉमन ले लेंगे, नाइन तो ऐसे भी मल्ट-, अ, हमारी जो थी वो, अ, स्पीड थी वो तो ऐसे भी अलग थी, तो इलेवन माइनस वन आ जाएगा। अब इसे हम सॉल्व करना शुरू कर देंगे। फाइव इंटू टेन आ गई हमारे फिफ्टी मीटर आ गई ट्रेन की लेंथ, तो ऑप्शन बी आ गया हमारा फाइनल आंसर। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा जो ट्रेन्स का पार्ट वन है वो होता है ख़त्म। आज हमने, अ, सात क्वेश्चन किए, बेसिकली आठ क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिखे, पर एक क्वेश्चन पार्ट थ्री का इसमें आ गया था। तो सात क्वेश्चन आज हम, आज के पार्ट में हमने किए और नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मैं लेके आऊँगा आपके लिए पार्ट टू और उसके बाद पार्ट थ्री जो कि होगा हमारा फाइनल पार्ट। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.